नमस्कार दोस्तों कमेंट बॉक्स में हमें कई तरह की कमेंट्स आ रहे हैं और लोग लगातार हमसे यह पूछ रहे थे कि मसाला बनाने के बिजनस के बारे में आप हमें बताईए तो आज का यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो मसाले का बिजनस शुरू करना चाहते है क्योंकि मसाला एक ऐसी चीज है जो हर घर में इस्तेमाल होता है चाहे वह सबजी बनानी हो दाल बनानी हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत अप्योगी है इस वीडियो कौन तक देखेगा क्योंकि हम इस वीडियो के जरी आपको बताएंगे कि ऐसे कौन-कौन से फैक इसके लिए और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए का कमेंट बॉक्स को लिखेगा कि और कैसे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं बिजनस को लेकर और किस तरह के वीडियो आप देखना चाहेंगे तो चलिए शुरुआत मसाले बनाने की बिजनस स तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया कि मसाला एक ऐसी चीज है जो हर घर में इस्तेमाल होता है और इसके पूरी प्रक्रिया होती है हाला कि हम घर में अगर थोड़ा सा मसाला बनाना है तो हम कुछ मसाले लेकर जैसे दाल चीनी, लॉंग इलाइची, बड़ी इलाइची इन सब को लेकर फीस देते हैं अलग-लग प्रपोर्शन में और मसाला तयार हो जाता है लेकिन अगर आपको बिजनस शुरू करना है तो जाहिर सी बात है एक पूरी प्रक्रिया होगी इसकी पुरा प्रोसेस होगा, मशीन्स चाहिए होगी, जाहिए होगा, तो आज इस वीडियो के जरिये इन सब बिंदूओं पर बात करेंगे, घर के मसाले बनाने के लिए रौ मटीरियल, इस विपार के लिए रूप में केवल वही कच्छे मसाले लगते हैं जिसकी सहायता से आप विपार करना चाहते हैं, आम तोर पर इस विपा इस मशीन की सहायता से मसाले के रौ मेटिरियल से कंकर पत्थर साफ के जाते हैं, ड्रायर, ड्रायर का प्रयोग करके मसाले को सुखाया जाता है, ग्राइंडिंग, इस मशीन की सहायता से कम मेहनत में मसाला पीसा जाता है, पावर ब्रेडर, ये मशीन बारीक पाउडर को नी ये मशीन की सेट अप के लिए लगभग 4 लाख रुपए तक निलाग रताती है। कहां से खरीदें? आप होल सेल या फिर ओनलाइन माध्यम से मसाले और मशीन नीचे दिये गए लिंक पर जाकर खरीद सकते हैं। घर के मसाले के विपार का पंजी करन। ये विपार एक खादी विपार है अता इसके लिए अवश्यक पंजी करने किराना अवश्यक है. आपको सबसे पहले अपना फिर उद्योग आठार अत्वा MSME के अंतरगत कराना होगा। आपको आपके फॉर्म के नाम पर किसी बैंक में एक अकाउंट बनाने की आविशक्ता होती है तो हमें पूरे यकीन है कि अगर आप इस तरह के बिस्नस की इच्छा रखते थे तो आप आपके पूरे डॉक्स क्लेर होगे होगे झाल